हेलो दोस्तों कैसे आप लोग आशा करता हूं कि आपने घर पे होंगे स्वस्त होंगे सुरक्षित होंगे मैं वरुन कि शोर पुपाटी कंसल्टेंट अमेजिंग पुपाटी से आपके लिए एक फिर प्लॉट लेकर आया हूं लेकिन इस प्लॉट की जनकारी देने से पहले म मैं आपसे गुजारिस करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज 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 सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को में जोड़ देवा लें तक कि आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले म मैं बता देता हूं यह जो सामने प्लॉट दिख रहा है जो बाउंडरी किया हुआ है यह पुरा आठ फिट का बाउंडरी किया हुआ प्लॉट है चार कठ्थे का प्लॉट है फुली कमर्सियल ठीक है यह फुली कमर्सियल प्लॉट है आप चार कठ्थे में आपको 32 फिट फ यह boundary उधर तक गया हुआ है यह पूड़ा है लेकिन इसमें से आपको पॉस्चिम साइट से आपको यह plot आपको सेल पे है चार कट्थे में इरिया अब मैं आपको बता देता हूँ यह जो आप सगुना मोर से अगर दानापूर स्टेशन की तरफ अगर आप बढ़ते हैं तो जो इंडियनल के पेट्रॉल पंप है और ददन हंडी है उसी के बीच से रोड जो अंदर आई हुई है उसी में यह plot आपको परेगा आप एक बिल्डिंग यहां पर देख रहे हैं सिधैसवर भवन है और बगल में वी एन प्लाजा ठीक है इसी के बगल में यह वाला plot है जो भी जो सिधैसवर भवन है बस उसी के ठीक बगल में यह वाली plot है और बहुत ही अच्छा commercial है के और फुली कमेर्सियल है आप इसको चाहें तो से मीकमर्सेलू भी बना सकते है दुकान बना के ऊपर मकान वे परनाके रा सकते हैं और फ्रंट्ट भी आपको बहुत अच्छा एक मिल जाएगा 22सWitt फ्रंट आपके में है ठीक है तो आप लोकेशन तो समझ ही गए होंगे जो खगॉल रोड है जो दानापूर से जो रोड आती है दानापूर स्टेसन की तरफ तो इंडियान अनका पेट्रॉल पमजाब का पहला ही पड़ेगा और ददन हंडी जो है उसी दोनों के बीच से जो रोड अंदर आई होई कि है पूडब की तरफ उसी में यह प्लोट आपको जो बांडरी किया हूँ जो प्लोट है चारगठे का है इसी में चारगठा पुर्ण सेल पहे है तो आसा करता हूँ कि यह प्लोट आपको पसंद आयेगा इस प्लोट से लेटेट कोई भी जनकारी तो आपको चाहिए तो मेरे दियो वे नमबर 957609570 पर कॉल करके प्राप्त कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए कॉल करके प्राप्त कर लीजी और मैं आपको यह प्लॉट भी दिखा दूँगा अगर आपको यह प्लॉट देखना हो तो मेरे इस वीडियो को देखने के लिए अपका बहुत बहुत धन्यवाद नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल पर बने रहें तब तक के लिए जय हिंद जय भारत